नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश अपने technical world MJ channel पर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे अपने Aadhar card के जरिए कैसे पता कर सकते हैं आपके Aadhar card के साथ कौन सा bank account link है। पूरी जानकारी के साथ आपको बताऊंगा कैसे पता करें। सो गाइज, आपसे एक पहली प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे पहली बार आए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और साथ में नोटिफिकेशन का बेल दबाना ना भूलें, ताकि ऐसी हमारी आने वाली टेक्निकल से रिलेटेड वीडियो आप सभी को मिले सबसे पहले। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, आप भी चाहते हैं अपने Aadhar card से कौन सा बैंक लिंक है कैसे पता करना है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा ताकि जो जानकारी है आपको पूर्ण रूप से मिल सके। तो सबसे पहले एक आपको ब्राउज़र ओपन करना पड़ेगा। ब्राउज़र में आपको सर्च बार में टाइप करना है udai.government.in। यहाँ पर UIDAI government dot, एक सेकेंड, और सर्च कर लेंगे। जैसे ही आप uidai.government.in लिखेंगे आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे आपको ऑप्शन मिलेंगे देखने को, पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आधार सर्विस के ऊपर क्लिक करना है जो कि तीसरे नंबर पे है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपको अवेलेबल आधार सर्विस पे ले जाएगा और यहाँ पर आपको भी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो आपको वेरीफाई आधार पे नहीं क्लिक करना है, सेकंड पे भी नहीं, थर्ड पे भी नहीं, फोर्थ पे भी नहीं, और आपको क्लिक करना है आधार लिंकिंग स्टेटस के ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हैं check Aadhaar bank linking status, आपको इसके लिंक के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं check Aadhaar bank linking status.
आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पर आधार नंबर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको 12 डिजिट का आधार नंबर मेंशन करना है और उसके बाद कैप्चर कोड फिल करना है और सेंड OTP पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेंड OTP पे क्लिक करेंगे, आपके जो Aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक होगा वो OTP यहाँ पर आपको डालना है। तो चलिए हम फटाफट नंबर यहाँ पर मेंशन कर देते हैं आधार का। गाइस आधार नंबर डालने के बाद आपको कैप्चर कोड डालने के बाद सेंड OTP पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड OTP पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं OTP send your registered mobile number. तो यहाँ पर हमारा OTP आ चुका है। तो चलिए हम यहाँ पर अपना OTP fill कर लेते हैं। OTP डालने के बाद गाइस आपको सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका यहाँ पर देख सकते हैं congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. यहाँ पर आपका Aadhar card का नंबर आएगा, बैंक लिंकिंग स्टेटस आएगा, एक्टिवेट या डीएक्टिवेट जो है यहाँ पर आएगा। बैंक अकाउंट Aadhar card के साथ कब लिंक हुआ है ये डेट बताएगा और यहाँ पर आपको बैंक का नाम बताएगा। जिस भी बैंक में आपका अकाउंट होगा, SBI हो, ओरिएंटल हो, HDFC हो, ICI हो, जो भी आपका बैंक है यहाँ पर बैंक का नाम आ जाएगा। तो इस तरह से आप बहुत ही ईजिली तरीके से आप घर बैठे पता कर सकते हैं आपके Aadhar card के साथ कौन सा बैंक लिंक है। I hope, उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी हो। जानकारी
हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और साथ में नोटिफिकेशन का बेल दबाना ना भूले ताकि ऐसी हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।